तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बी ए 4th semester यानी कि बी ए चतुर्थ सेमेस्टर के हिंदी के एमसीक्यू टाइप के most important question and answer के बारे में, क्योंकि कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी जहाँ पर एमसीक्यू बेस पे परीक्षा होने वाली है और कुछ यूनिवर्सिटी में जो है वो हिंदी माइनर में होने वाला, तो माइनर का जो पेपर होता है वो ऑब्जेक्टिव होता है, यानी कि एमसीक्यू क्वेश्चन आते हैं। तो ये उन सभी स्टूडेंट के लिए महत्वपूर्ण है जिन यूनिवर्सिटियों में परीक्षा एमसीक्यू बेस पे होने वाली है हिंदी की। सब्जेक्ट आपका हिंदी है और प्रश्न पत्र का नाम है हिंदी अनुवाद, ठीक है। तो जितने भी क्वेश्चन होंगे वो हिंदी अनुवाद से जुड़े होंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। अब आते हैं हम क्वेश्चन की ओर, ठीक है। और, और यदि आप वीडियो पूरा देखेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में इंक्लूड किए हैं। पहला प्रश्न है आज की इस वीडियो का कि बीसवीं शताब्दी के मध्य तक आते आते कोश जो शब्द है इसका प्रयोग किसके लिए रूढ़ हो गया, मतलब इसका जो प्रयोग है किस चीज़ के लिए किया जाने लगा, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए जिसमें जो सही उत्तर होगा आपको बताना होता है। तो ध्यान रखेंगे कोश शब्द का प्रयोग है जो, अ, प्रयोग होने लगा या फिर जो नियम कानून बन गया शब्दकोश के लिए, स-, अ, कोश के लिए, वो हो गया शब्दकोश। मतलब कि बीसवीं शताब्दी के मध्य तक आते आते जो कोश शब्द है इसका प्रयोग जो है वो किसके लिए किया जाने लगा, तो ये जो किया जाने लगा वो शब्दकोश के लिए इसका यूज किया जाने लगा। कोश शब्द का सही उत्तर सा होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि बीसवीं शत-, अ, बीसवीं शताब्दी के मध्य तक आते आते कोश शब्द का प्रयोग किसके लिए रूढ़ हो गया, फिर किसके लिए किया जाने लगा। अब यहाँ पर ये वाला कोश दूसरा है, ये वाला लास्ट में तलब्बी सा है, इसमें खड़कोर वाला सा है, ठीक है। तो दोनों अलग अलग है, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो कोश शब्द का प्रयोग किसके लिए रूढ़ हो गया, फिर किसके लिए किया जाने लगा, ये आपको बताना है। इसमें बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, यानी कि चार ऑप्शन दिए गए, जो सही होगा उसे आपको बताना होता है। तो कोश शब्द का जो यूज है वो खजाना के लिए किया जाने लगा, सा नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि अंग्रेजी भाषा में कोश के लिए किस शब्द का प्रयोग होता है, मतलब कि इंग्लिश में कोश को क्या बोलते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे इंग्लिश में कोश को बोला जाता है डिक्शनरी। क्या बोला जाता है? डिक्शनरी। डिक्शनरी में आपको बहुत सारे मीनिंग मिलेंगे और मीनिंग के अर्थ मिलेंगे और उसमें इंग्लिश कुछ, ठीक है, सेंटेंस मिलेंगे कुछ, आ, ठीक है, वर्ड्स मिलेंगे जिनका आपको वहाँ पर हिंदी अनुवाद मतलब लिखा होता है, ठीक है, डिक्शनरी में आप सभी जानते ही हैं। अगला प्रश्न है कि डिक्शनरी शब्द की उत्पत्ति किस लैटिन भाषा से हुई थी। जो डिक्शनरी शब्द है इसकी जो उत्पत्ति है, शुरुआत है, वो कौन सी भाषा से हुई थी, तो वहाँ पर लिखेंगे आप लैटिन भाषा से हुई थी। अगर क्वेश्चन आ जाए लैटिन भाषा के किस शब्द से हुई थी तो वो आपको बताना है, ठीक है। तो चलिए जानते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, डिकेर से हुई है। अगला कि कोश के मूलतः कितने भेद किए गए हैं, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो कोश के मूलतः जो भेद हैं, ठीक है, तीन है, सही जवाब बा होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि इनमें कोश का कौन सा प्रकार है, ठीक है। तो इसमें से जो कोश का प्रकार है वो है व्यक्तिगत पुस्तक कोश, भाषा कोश, ये सभी कोश के प्रकार हैं, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा द नंबर सभी। ओके, अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि जब किसी एक व्यक्ति के साहित्य में प्रयुक्त शब्दों को आधार बनाकर कोश के निर्माण किया जाता है तो क्या कहलाता है? तो इस पूरे कंप्लीट प्रोसेस को कहा जाएगा व्यक्तिगत कोश, ध्यान रखेंगे, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि भाषा कोश मुख्यतः कितने प्रकार का होता है? तो भाषा जो कोश है ये मुख्यतः तीन प्रकार का होता है, सही जवाब ब हो जाएगा। अगला है कि इनमें भाषा कोश का प्रकार कौन सा है? तो भाषा कोश का प्रकार कौन सा है आपको बताना है, ठीक है। तो भाषा कोश का जो प्रकार है वो है भैया वर्णात्मक, ये भी प्रकार है, ऐतिहासिक भी है और तुलनात्मक भी है। इससे साबित ये होता है कि भाषा कोश के ये सभी प्रकार हैं, वर्णात्मक, तुलनात्मक, ऐतिहासिक, इसलिए सही जवाब हो जाएगा द नंबर इनमें से सभी। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि किसी एक ग्रंथ को आधार बनाकर कोश का निर्माण करना किस कोश के अंतर्गत आता है? तो ये जो पूरा कंप्लीट प्रोसेस है ये पुस्तक कोश के अंतर्गत आता है, सही जवाब ब होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किसी भाषा या बोली के सभी कालों में प्रयुक्त शब्दों को किस कोश में शामिल किया जाता है? ठीक है, तो इस प्रकार के जितने भी कोश होते हैं उनको शामिल किया जाता है ऐतिहासिक कोश में, सही जवाब सा होगा, ध्यान रखेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन ये है कि अंग्रेजी का ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी किस कोश का उदाहरण है? अंग्रेजी का ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी जो है वो किस कोश का उदाहरण है? तो ध्यान रखेंगे, इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ऐतिहासिक कोश का, ब नंबर। अगला प्रश्न प्रस्तुत है आप लोगों के समस्त कि डॉक्टर भोलानाथ तिवारी ने कोशों को विभाजन कितने भागों में किया है? ये भी एक प्रमुख विद्वान है हिंदी के, ठीक है, और आ, हिंदी के रस लेखक हैं। तो इन्होंने माना है कोशों को जिन पार्ट में या फिर जिन भागों में भी डिवाइड किया है, इनके अनुसार वो है दो, ठीक है। इन्होंने दो माना है, कुछ लोगों ने तीन माना है, सभी लोगों के अनुसार अलग अलग, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि इनमें से डॉक्टर भोलानाथ तिवारी के अनुसार कोश का भाग कौन सा है इन ऑप्शन में से, ठीक है। तो वो है भाषिक कोश और भाषेतर कोश, इसलिए सही जवाब हो जाएगा दो, क्योंकि ये दोनों हैं, इसलिए सही जवाब सा होगा दोनों। अगला प्रश्न है कि इनमें भाषिक कोश के दायरे में कौन आता है? तो ध्यान रखेंगे, सही जवाब हो जाएगा ये सभी जो हैं वो भाषिक कोश के दायरे में आते हैं, एक भाषिक कोश और द्विभाषिक कोश और थीसारस भी आता है, ठीक है। सही जवाब दा होगा, ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, प्रश्न ये है कि भाषेतर कोश में आते हैं कौन कौन? तो भाषेतर कोश के अंतर्गत विश्व कोश भी आता है, साहित्य कोश भी आता है, विश्व कोश भी आता है, इसलिए सही जवाब हो जाएगा द नंबर ये सभी या फिर उपयुक्त सभी, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
ओके, अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि मुहावरा लोकोक्ति किस कोश में आता है? लोकोक्तियाँ जो होती हैं, ठीक है, तो मुहावरा और लोकोक्ति जो हैं वो आती हैं भाषिक कोश के अंतर्गत। सही जवाब आ हो जाएगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि जिसमें अवधारणाओं के आशय के अनुसार शब्दों का संयोजन किया जाता है वो क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है, ध्यान रखेंगे, थिसारस कहलाता है। सा नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि एनसाइक्लोपीडिया किसका पर्याय है या फिर किसका पर्यायवाची शब्द है, ठीक है। तो एनसाइक्लोपीडिया जो है, ध्यान रखेंगे, वो विश्वकोश का एक पर्याय या फिर एक तरीके से बोल सकते हैं कि पर्यायवाची या फिर उदाहरण है, ठीक है, या फिर इसका एक तरीके से मतलब ही है, ठीक है। अगला है कि साहित्य के क्षेत्र में कौन सा कोश जानकारी उपलब्ध करवाता है? तो हिंदी साहित्य के क्षेत्र में जो एक कोश है जिसका नाम है, ध्यान रखेंगे, साहित्य कोश, ये आपके कोश की जानकारी कराता है, ठीक है। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, साहित्य कोश। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन ये है कि देवनागरी लिपि, आपने नाम तो सुना ही होगा, जो देवनागरी लिपि है इसका सर्वप्रथम प्रयोग किस राज्य में हुआ माना जाता है, यानी कि इसकी जो शुरुआत है वो किस राज्य से मानी जाती है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट, कॉमन और हाई लेवल का क्वेश्चन है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर द, गुजरात से इसका जो है वो शुरुआत हुई थी, सर्वप्रथम प्रयोग गुजरात में हुई थी। अगला प्रश्न है कि कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सही जवाब हो जाएगा मराठी। अगला है कि हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहे हैं, शायद ही आपको कोई बताए, ठीक है। तो जो देवनागरी लिपि है ये जो है, फिर से क्वेश्चन पढ़ लीजिए, हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? तो हिंदी जो है वो नागरी, एक मिनट, हाँ, नागरी लिपि में लिखी जाती है। हिंदी किस लिपि में लिखी जाती है? तो हिंदी जो है वो नागरी लिपि में लिखी जाती है। सही जवाब सा हो जाएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, सा नंबर सही जवाब। अगला है कि देवनागरी लिपि में स्वर वर्णों की संख्या कितनी है? तो देवनागरी लिपि में स्वर वर्णों की जो संख्या है वो है ग्यारह। आ नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी लिपि देवनागरी होगी? तो ये कहा गया है अनुच्छेद 343 में। सही जवाब आ होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि भारत के संविधान में हिंदी को राजभाषा की मान्यता कब प्रदान की गई थी, किस सन में की गई थी? ये भी हेल्पफुल और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम के लिए। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, चौदह सितंबर सन उन्नीस सौ उनचास को संविधान ने इसको मान्यता दी थी? ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपके जीके के लिए भी इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है कि भारत की राजभाषा कौन सी है? तो भारत की राजभाषा की बात करें तो हिंदी है, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि ये संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में किस विषय का वर्णन है? ठीक है, तो उस विषय का नाम है, ध्यान रखेंगे, हिंदी भाषा के विकास संबंधी कैच के बारे में जानकारी दी गई है। द नंबर सही जवाब हो जाएगा तीन सौ इक्यावन अनुच्छेद में। अगला प्रश्न प्रस्तुत है, सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही हाई लेवल के क्वेश्चन है। देवनागरी का सर्वप्रथम प्रयोग किसके शिलालेख में हुआ? ये क्वेश्चन पूछा, सबसे पहले पूछा था कहाँ पर इसकी शुरुआत हुई थी सर्वप्रथम, तो आपने गुजरात बताया था, लेकिन अब क्वेश्चन कह रहा शिलालेख कहाँ पर हुआ था। सॉरी, देवनागरी का सर्वप्रथम प्रयोग किसके शिलालेख में हुआ, कौन से प्रमुख साहित्यकार या फिर कौन से प्रमुख इतिहासकार? ठीक है, तो ध्यान रखेंगे, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, जय जय भट्ट के शिलालेख में हुआ था। अगला है कि देवनागरी का विकास माना जाता है किसके लिपि से? ठीक है, तो सही जवाब हो जाएगा देवनागरी का जो विकास है वो ब्राह्मी लिपि से माना जाता है, सा नंबर सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है कि देवनागरी लिपि की सबसे बड़ी विशेषता, सबसे बड़ी क्वालिटी क्या है? तो देवनागरी लिपि की जो सबसे बड़ी विशेषता है, जो सबसे बड़ी क्वालिटी है, वो ये है कि ध्यान रखेंगे, वो ये है कि सर्वाधिक वैज्ञानिक लिपि होना और एक ध्वनि के लिए एक संकेत होना, ये बहुत बड़ी विशेषता है। सही जवाब दा होगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन विशेषता देवनागरी में नहीं है? ठीक है, तो इनमें से जो देवनागरी की विशेषता नहीं है, बाकी सभी हैं, एक जो है वो नहीं है। ठीक है, तो वो विशेषता जो है वो ये है कि विकास की दृष्टि से या लिपि ब्राह्मी एवं खरोष्ठी की समकालीन है, ये जो है वो विशेषता नहीं सभी है। अगला कि देवनागरी लिपि मूलतः क्या है? तो देवनागरी मूलतः इन ऑप्शनों में से वो है अक्षरात्मक है। बा नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि इनमें से कौन सी लिपि नहीं है? तो इनमें से सिंपल सी बात है कि अंग्रेजी जो लिपि नहीं है, बाकी सभी लिपियां हैं, अरबी, नागरी, देवनागरी और गुरुमुखी। अगला है कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा गठित लिपि सुधार परिषद की अट्ठाईस उनतीस नवंबर उन्नीस सौ तिरपन को हुई बैठक की अध्यक्षता की गई थी किसके द्वारा? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, तत्कालीन उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने की थी इसकी अध्यक्षता, ध्यान रखेंगे, बा नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा उन्नीस सौ सैंतालीस में गठित देवनागरी लिपि सुधार लिपि समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, आचार्य नरेंद्र जी उन्नीस सौ सैंतालीस में गठित देवनागरी लिपि सुधार समिति के अध्यक्ष थे। सा नंबर सही जवाब होगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला है कि नागरी लिपि सुधार समिति के संयोजक कौन थे? ठीक है, तो उनका नाम है काका कालेलकर। आ नंबर सही जवाब होगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार आ चुका, ध्यान रखेंगे।
आज की इस वीडियो में आपको वही सारे क्वेश्चन बताने का प्रयास कर रहे हैं जो एग्जाम में कई बार पूछे जा चुके हैं। इस बार आने की पूरी संभावना है, तो ध्यानपूर्वक वीडियो को बने रहिएगा, ठीक है, पूर्वक देखते रहिएगा। अगला कि किस विद्वान ने देवनागरी लिपि के स्थान पर रोपन लिपि स्वीकार करने का सुझाव दिया, ठीक है, तो उस प्रमुख विद्वान और प्रमुख जो हमारे इतिहासकार हैं साहित्य के, उनका नाम है सुनीत कुमार चटर्जी। सही जवाब सा नंबर। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि निम्नलिखित शब्दों के मूल शब्द तथा उनमें लगे प्रत्यय का एक युग्म गलत है, वह कौन सा है? ठीक है, तो जो गलत है वो ये है कि सा नंबर गलत है, बच प्लस पन, ठीक है, ये है, यही गलत है और बाकी सभी जो हैं वो सही हैं। अगला प्रश्न है कि प्रमाणिक शब्द के मूल शब्द और प्रत्यय का सही अलगाव कौन सा है? तो जो सही अलगाव है वो है, ठीक है, कौन सा? बा नंबर, ठीक है, प्रमाण प्लस इक, ठीक है, प्रमाणिक का हो जाएगा प्रमाण प्लस इक। अगला है कि किस शब्द में तद्धित प्रत्यय का योग है? तो उस शब्द का नाम है सुनहरा, ठीक है, सुनहरा शब्द जो है इसमें, ठीक है, तद्धित प्रत्यय है, इसका योग है। तद्धित प्रत्यय का उदाहरण कौन सा नहीं है? तो ध्यान रखेंगे उसका जो उदाहरण नहीं वो है सिलाई, बाकी सभी हैं। अगला कि लौकिक शब्द में प्रत्यय है, तो लौकिक शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो वो है इक, इक प्रत्यय, ध्यान रखेंगे, दा नंबर सही जवाब। अगला है कि प्रत्यय रहित शब्द है कौन सा इनमें से? तो प्रत्यय रहित जो शब्द है वो है अनुवाद, सही जवाब द नंबर. अगला कि जिन ध्वनियों के संयोग से शब्द का निर्माण होता है उन्हें क्या कहते हैं? ठीक है, तो उसे कहा जाता है स्वानिम, ठीक है, द नंबर सही जवाब, ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रश्न प्रस्तुत है कि भाषा की चार विशेषताएं दी गई, इनमें से जो गलत विशेषता है उसे बताइए। ठीक है, तो जो गलत विशेषता है सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, भाषा पैतृक संपत्ति होती है। तो कुछ वर्ड, कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो आपके बाबा जी बोलते थे, दादाजी बोलते हैं, आपके पिताजी बोलते हैं, वही आप बोलते हैं, तो वो हो गए पैतृक भाषा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि कौन से शब्द किसी विशेष विज्ञान, विशेष कला या विशेष शास्त्र से जुड़े होते हैं? सही जवाब हो जाएगा वो शब्द होते हैं पारिभाषिक शब्द, ठीक है, जिनकी कोई परिभाषा होती है, नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि प्रयोग विषय अथवा प्रयोग क्षेत्र के आधार पर शब्दों को कितने वर्गों में, कितने भागों में विभक्त या फिर डिवाइड किया जा सकता है? तो डिवाइड किया जा सकता है तीन भागों में, ध्यान रखेंगे, या फिर तीन वर्गों में। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला है कि किस शब्द का अर्थ स्पष्ट और सुनिश्चित होता है? तो ध्यान रखेंगे वो वो वर्ड है, ठीक है, वो वर्ड है पारिभाषिक शब्द, क्योंकि किसी न कोई ना कोई इसका अर्थ और कोई ना कोई इसका सुनिश्चित मतलब निकलता है। पारिभाषिक जो शब्द होते हैं इसकी कोई विशेषता बताना है, ठीक है, तो पारिभाषिक शब्द की विशेषता होती है कि वो सुनिश्चितता यानी कि निश्चित होता है, विशेष समृद्धता होता है, स्पष्टता यानी क्लियरिटी होती है, इसलिए सही जवाब हो जाएगा दा। ये सभी जो हैं वो एक पारिभाषिक शब्द की विशेषता होती है।
अगला कि पारिभाषिक शब्द ऐसे शब्द को कहते हैं जो रसायन, भौतिक दर्शन, राजनीति आदि विभिन्न विज्ञानों या शास्त्रों के शब्द होते हैं। ये कथन कौन से विद्वान का है? तो ये जो कथन है वो प्रमुख विद्वान डॉक्टर भोलेनाथ तिवारी जी का है। सही जवाब आ होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि जिन शब्दों की सीमा बाँध दी जाती है वे पारिभाषिक शब्द हो जाते हैं। ये कथन कौन से विद्वान का है? तो ये जो कथन है वो प्रमुख विद्वान डॉक्टर रघुवीर सहाय जी का है। सही जवाब सा नंबर होगा, ध्यान रखेंगे। अगला है कि किनके अनुसार पारिभाषिक शब्द ज्ञान विशेष के क्षेत्र में एक निश्चित अर्थ प्रयुक्त होना चाहिए, ठीक है, तो वो है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, डॉक्टर गोपाल शर्मा जी ने बात कही है। अगला है कि हिंदी पारिभाषिक शब्दावली किसका मूल अंग है? तो जो पारिभाषिक शब्दावली जो है वो मूल अंग है प्रयोजन मूलक हिंदी का। सही जवाब बा होगा। अगला प्रश्न है कि पारिभाषिक शब्दावली ने हिंदी किसकी बनने का गौरव प्रदान किया है? मतलब पारिभाषिक शब्दावली ने हिंदी किसकी बनने का गौरव प्रदान किया है वो आपको बताना है। सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, विज्ञान की, और बा भी सही होगा प्रशासन की और जनसंचार की भी। ये सभी सही उत्तर हैं, द नंबर सही होगा क्योंकि ये पारिभाषिक शब्दावली ने इन सभी को गौरव प्रदान किया है हिंदी बनने का, तो सही जवाब हो जाएगा इनमें से सभी। अगला है कि भाषा में शब्द किस शक्ति से संपन्न होता है? तो जो भाषा होती है उसमें जो शब्द होता है जिस पावर से, जिस शक्ति से संपन्न होती है, संपन्न होती है उसका नाम बताना है। तो वो है अभिधा भी है, व्यंजना भी है, लक्षणा भी है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा द नंबर इनमें से सभी। अगला है कि किनके अनुसार पारिभाषिक शब्द ज्ञान विशेष के क्षेत्र में एक निश्चित अर्थ प्रयुक्त होना चाहिए, तो उस विद्वान का नाम बताना, उनका नाम है डॉक्टर गोपाल शर्मा जी। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि हिंदी पारिभाषिक शब्दावली किसका मूल अंग है, ठीक है, तो वो है प्रयोजन मूलक हिंदी का। सही जवाब बा होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि पारिभाषिक शब्दावली ने हिंदी किसकी बनने का गौरव प्रदान किया है, तो सही जवाब हो जाएगा इन सभी की, द नंबर, ठीक है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि भाषा में शब्द किस शक्ति से उत्पन्न होता है, ये मैंने आपको बता ही दिया है अभी, ठीक है। सही जवाब क्या हो जाएगा अभी मैंने आपको बताया था, चलिए बताइए, अगर कमेंट सेक्शन में आपको मालूम तो बेशक बता सकते हैं। सही जवाब हो जाएगा इनमें से सभी, ये सभी जो हैं वो भाषा में शक्ति उत्पन्न संपन्न कराती हैं, फिर हो जाता है इनके माध्यम से। अगला है कि सामान्य एवं पारिभाषिक शब्दों के बीच मूल अंतर किसके स्तर पर होता है, तो मूल अंतर जो है वो अर्थ संरचना के स्तर पर होता है। सही जवाब आ होगा। अगला है कि हिंदी कैसी भाषा है, तो हिंदी आप लोगों को मालूम है कि हिंदी जो राष्ट्रभाषा भी है, राजभाषा भी और जनभाषा है, इसलिए सही उत्तर हो जाएगा द नंबर। अगला है कि सामान्य शब्द किन्हें कहते हैं, तो सामान्य शब्द जो है वो आम बोलचाल के जो शब्द होते हैं उनको कहा जाता है। आ नंबर सही जवाब। अगला है कि आंसुओं की नदी बहाना कैसे अर्थ को व्यंजित करता है, तो आंसुओं की नदी बहाना जो है एक तरीके एक तरीके से जो इंडिकेट करता है वो करता है लाक्षणिक अर्थ का। सही जवाब सा होगा।
अगला कि पारिभाषिक शब्दों द्वारा व्यंजित अर्थ में, पारिभाषिक शब्दों द्वारा व्यंजित अर्थ में क्या होती है, ठीक है, तो वो होती है निश्चितता और सूक्ष्मता, दोनों होती है, इसलिए सही जवाब सा होगा। अगला है कि किस शब्द में तद्धित प्रत्यय नहीं है, तो उस शब्द का नाम है सिलाई, सही जवाब दा होगा। लौकिक शब्द में प्रत्यय है कौन सा, ये आपको बताना है, तो लौकिक शब्द में प्रत्यय है वो है एक, आप सभी को मैंने बता भी रखा था अभी थोड़ी देर पहले। प्रत्यय रहित शब्द आ, कौन सा है, तो प्रत्यय रहित शब्द अनुवाद है, आप सभी को मालूम है कि बात की राजभाषा हिंदी, आप सभी को मालूम। देवनागरी लिपि का विकास कौन से लिपि से माना जाता है, ये भी आपको मैं बता चुका हूँ, ब्राह्मी लिपि से माना जाता है, ठीक है। तो इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको ऑब्जेक्टिव बेस के देखने को मिलेंगे। एक क्वेश्चन चार ऑप्शन होगा, जो सही होगा उसे आपको टिक करना होगा, ठीक है। तो आप इसी प्रकार तैयारी कर लीजिएगा। बाकी मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं, ये पूरी की पूरी जो पीडीएफ है आंसर सहित, यानी कि यहाँ पर प्रश्न है उसका उत्तर नहीं है, लेकिन मैंने आप सभी के लिए एक पीडीएफ और तैयार की जिसमें क्वेश्चन भी है, जैसे एक क्वेश्चन है और उसका उत्तर भी नीचे लिखा होगा कि कौन सही होगा इन ऑप्शन में से उत्तर। इसी तरह करीब करीब सौ प्रश्न हैं और सभी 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 प्रश्नों का उत्तर मैंने एक पीडीएफ के माध्यम से तैयार कर लिया। अगर वो पीडीएफ आपको चाहिए क्वेश्चन आंसर वाली, तो आप हमारे Telegram व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा। व्हाट्सएप का जो लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ पे जाके आप मैसेज कर दीजिए, मतलब कि ग्रुप से ज्वाइन हो जाएगा व्हाट्सएप से, उसके बाद मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें वे 4th semester hindi की एमसीक्यू टाइप की जो पीडीएफ हो चाहिए तो हम आपको सेंड कर देंगे। बाकी आपका अपना ही चैनल success2u तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपको एक और नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।